हालो, प्राइज अलाट, गड्स मानिंग अग्यान एकार बार, हाला दूया, प्रभु की स्तुति हो, प्रभु की तारीफ और प्रभु की जैजेकार, उसकी महिमास रेव की है, है कि मैं, एमान, आज हम पढ़ेंगे, चेप्टर फूर, और सौंग नंबर फूर, रुटन लोगों को कंफर्म तो किसी को भी नहीं है, दिर अग्यान बुक आफ लिम्टेशन वाज रिटन बाइ प्रॉफिट जर्माया, लेकिन प्रॉफिट जर्माया नहीं यह जो लिखा है, कभी-कभी जंदे के गेरे में भी आता है, तो यह मौका कब मिला वो यह लिखने का, यरुशलिम का पतन हो चुका है, बरबाद हो चुका है, लोग तराही तराही कर रहे हैं, परमेश्यों को पुकार रहे हैं, क्योंकि अब सब कुछ बरबाद हो गया है, जिस पे वो भरोसा रखते थे, वो तो खतम हो गया है, तो इसे भी है, वो यह हुआ को पुकार रहे है पतन के पश्चात यरुशलिम की दशा क्या है आईए पढ़ते है चेप्टर फूर वर्ट्स बन सोना कैसा खुटा हो गया है अतिन्त खरा सोना कैसे बदल गया पवित्रस्थान के पत्थर तो हर एक सड़क के सिरे पर फैंक दिये गए है सियोन के उत्तम पत्र जो कुंदन के तुले थे वे कुमार के बनाएगुए मिट्टी के घड़ों के समान कैसे गिने गए है गीदन भी अपने बच्चों को थन से लगा कर पिलाती है परंतु मेरे लोगों की बेटी वन के शतुर मुर्ग के तुले निर्दई हो गई है दूद पीते बच्चे की जीब प्यास के मारे तालू से चिपट गई बाल बच्चे रोटी मांगते हैं परंतु कोई उनको नहीं देता जो स्वादिस्ट भोजन खाते थे वे अब सडकों में व्याकुल फिरते हैं जो मकमल के वस्त्रों में पले थे अब घूरों पर लोटते हैं मेरे लोगों की बेटी का अधर्म सदों के पाप से भी अधिक हो गया है जो किसी के हाथ डाले बिना भी शन भर में उलट गया था उनके कुली नहीं से निर्मल और दूद से भी अधिक प्रजल्व थे उनकी दे मूंगों से अधिक लाल और उनकी सुन्दरता नील मनी किसी थी परंतु अब उनका रूप अंधिकार से भी अधिक काला है वे सड़कों में पहचाने नहीं जाते उनका चमड़ा हड़ियों से सट किया और लकड़ी के समान सूख किया है दशा के बारे मैं सोचो कि क्या क्या हुआ इसरायल के साथ इसरायल की गलती क्या थी परमिश्वर की बात ना मानना परमेशो की इच्छा परना चलना और जो था उसका जवाब यहां देखो क्या हो रहा है बल इतने ही नहीं आग गया मानना कि साथ साथ उन्होंने एचसे से काम की जो परमेशो की विरुट थे सुने ही नहीं सुने ते तुझ रिखी बज जाती है लेकिन नहीं सुने आगे पढ़ूंगा वसना है से तलवार के मारे हुए भूख के मारे हुआं से अधिक अच्छे हैं जिनका प्राण खेट की उपज बिना भूख के मारे सुकत जाता है द्यालू स्त्रियों ने अपने ही हाथों से अपने बच्चों को पकाया है मेरे लोगों ने लोगों के विनाश के समय वे ही उनका आहर बन गए सोच के देखो कि ऐसी हिस्त्रिया जो एक अच्छी हिस्त्रिया थी जो दया करती थी जो प्रेम करती थी उन्होंने अपने बच्चों को पकाया है क्योंकि उसे खा कर वो अपनी जिन्दगी चला है ऐसी हालत लोगों की सोच के देखो आज के समय में लोग ऐसा करते हैं क्या अफकोस अगर ऐसा कोई कर रहा है तो वो साइको होगा बिमार होगा लेकिन यहां पर सोच के देखो वस एलेवन यहां ने अपनी पूरी जलजलाहट प्रकट की उसने अपना क्रोप बहुत ही बढ़काया और सियोन में ऐसी आग लगाई जिससे उसकी नीव तक भस्म हो गई है तो तवी का कोई राजा या जगत का कोई निवासी इसकी कभी प्रतिती ना कर सकता था के द्रोही और शत्रू यरुशलेम के फाटकों के भीतर घुसने पाएं और उनके भुश्यदक्ताओं के पापों और उनके याजकों के अधर्म के कामों के कारण हुआ है क्योंकि वे उसके बीच अधर्मियों की हत्या करते आएं वे सब सड़कों में अंदे सरीके मारे गएं फिरते हैं और मानुल लहू के छीटों से यहां तक अशुद्ध हैं कि कोई उनके वस्तर नहीं चू सकता लोग उनको पुकार कर कहते हैं अरे अशुद्ध लोगों हट जाओ हट जाओ हमको मत चूओ जब वे भाग कर मारे मारे फिरने लगे तब अन्यजातियां लोगों ने कहा भविशे में वे यहां टिकने नहीं पाएंगे यहवा ने अपने कोप से उन्हें तितर बितर किया वे फिर उन पर दया द्रस्टी ना करेगा न तो ग्याजकों का सम्मान हुआ और न पुर्नियों का पर कुछ अनुग्रे नहीं किया हमारी आँखे वेर्थी साहता की बाट जोते जोते बुन्द्री पड़ गई है हम लगातार एक ऐसी जाती की और ताकते जा रहे थे जो बचा नहीं सकी लोग हमारे पीछे ऐसे पड़े कि हम अपने नगर के चौकों में भी नहीं चल सके हमारा अंध निकट आया हमारी आयो पूरी हुई क्योंकि हमारा अंध आ गया था हमारे खदेरने वाले आकाश के उकावों से भी अधिक वेक से चलते थे वे पहाड़ों पर हमारे पीछे पड़ गए और जंगल में हमारे लिए घात लगा कर बैट गए यहा का भी शिक जो हमारा प्राण था और जिसके विशे हमने सूचा था कि इन जातियों की वीशाम उसकी शरन में जीवित रहेंगे वे उनके खोदे हुए गड़ों में पकड़ा गया हे अधौम की पुत्री तु जो उजदेश में रहती है हर्शित और आनदित रहे परन्तु यह कटोरा तुझ पर भी पहुँचेगा और तु मतवाली होकर अपने आपको नंगा करेगी हे इजवायल की पुत्री तेरे अधर्म का दंड समाक हुआ वे फिर तुझे बंधवाई में न ले जाएगा परन तु हे अधर्म की पुत्री और अधर्म का दंड वे तुझे देगा वे तेरे पापों को प्रकट कर देगा कितनी गंबीर बात है but we don't want to accept that सुईकार नहीं करना चाहते बार बार एकी चीज़ का प्रचार किया जाता है ये शुमसी उद्धार करता है ये शुमसी उद्धार करता है but how many people really acknowledge that He is the Lord He is the Almighty God ये वाकरी में differentiate करना बहुत मुश्किल है पर हाँ, आप सुन रहे हैं, सीख रहे हैं आप ये जरूर कर सकते हैं आप अपनी जिंदगी में priorities रखिए कि मुझे ये करना, ये करना, ये करना, ये नहीं करना उस पर cross लगाते जाएए दिखना आपकी productivity बढ़ जाएगी आपका काम बढ़ जाएगा, परिवार की वरस्ता है बदल जाएगी और बहुत कुछ बदलेगा Believe in that, change yourself and then you will see the grace of God प्रभू परमेश्व तेरी बलाई, तेरी करोना, तेरी लोगों पर हूँ आज और आने वाला हर दिन, तेरी मर्जी में तेरी स्तुती, तेरी तारिफ, तेरी जज़ेकार हो प्रभू समझ दे, बुद्धी दे, और तेरी अवाई मुझ जला मस्येश्व की नाम से प्राटना में मागते हैं Amen Amen, be blessed in Christ, संगती करते रहो प्रभू की स्तुती करते रहो जाएं जिकी